अभी तक राम चंदर जी के ठेकेदार बने हुए लोगों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि ध्यान रखना इस बार जो पार्टी भगवान राम की बात कर रही है ना वो पार्टी ऐसी नहीं है कि मूँ में राम रखती है और बगल में छुरी रखके चलती हो आपका है है हम जब राम की बात करते है तो बगल में छुरी नहीं संविधान दुख़ कर चलते हैं पर इस लिए धियान रखना इस व्यवार वास्ता ऐसी पार्टी से अपका इबस्क्रव साथियों नहीं कहा श्या हुआ आप हमारे देो आप देश्भक्ति की बाथ तो करते हो इस रास्ते पे चलते हुग आप देश्बक्ति की बात तो करते हो लेकिन पूरे देश की राजधानी को पुछले 15 साल में आपको चलाने का मुझा मिरा है cd की सक्ता यै में धस्ता आप बात देश बक्ति की करतें मैं 訴ब any अलess में काम करना चाहते और कुछ करकर करना चाहते यह हमारी देशवक्ति हैं पुडन फैलाने की देशवक्ति नहीं चाहते हैं ़े कि पछले पंद्रे साल में दिल्ली नगरनिगम में एक भी नगरनिगम का ऐसा school नहीं है, एक भी जिसके बारे में ये दावे से कह सकें, कि हमारे नगरनिगम के फलाने exercise school में पाँचवी के दिए पढ़ने ला बच्चा दूसरी धेस्ट की text book ठीक से पढ़ सकता है यह इस कि भी वे पाच्वी क्लाष के बच्चे को ले से 5 जड़ा chrono एक बच्चे का और पांच भी क्लास में जब च्छा पढ़ने पढ़ते पहुंचता है प्रमोट होके तो उसको दूसरी क्लास की टेक्स्ट बुक नहीं आती यह आपका रास्ता है यह आपको मुझा रखो हमें यह रास्ता निशी है हमारी देश वक्ति हैं हम बिल्कुल ऐसी प्राइवेट श्कूल हों पढ़ा लेते हैं गरी बच्चे को नगर निकमन पढ़ाते हैं और कहते हैं इनका रास्ता है हम इस रास्ती पर मुझे लेंगे तेक्षमित आप सुर्फ बात करते हो उस भारत माता का एक बेटा जिसके भारत माता की जया आप कहके कहते हो कि हम द बड़र तक कीले ठुकवा देते हो उसके रास्ते में और कहते हो हम दोशबते हैं आप खिसानों का रास्ता रोकने के लिए नुकीली ऐसी कीले खरा कर उसके फोटो खिचवा के दहशत फैलाते हो ऐसे लगता है जैसे किसान मिलने नहीं आ रहा है, दुश्मन देश चड़ाई करने आ रहा है आप किसानों से मिलने से रुखने के लिए, किसानों से सवालों से बचने के लिए यह श्वत्त है उतने के उनके रास्ते में कीले ठुकवाते हो और आप कहते हैं देश भक्त हो, आप को ऐसा रास्ता मुबारक हो, हम को नहीं चाहिए ऐसा आपने कहा आप अपने सब्दों को करेक्ट कर लिजेगा हम आपके रास्ते पर नहीं आए हमको नहीं चाहिए कि किसान को देश दुरूई कहा जाए जिस किसान का बेटा बाडर पर जवान बनके बैठा हुआ है आप देश बत्ती की बात तो करते हैं यह कहते तो हैं कि मोदी जी फॉजी की ड्रेस पहन के पहुच गए थे तो चीम पीछे हट गया मोदी जी ने यह कर दिया था मोदी जी ने वो कर दिया था कहते तो हैं उस जवान की शहादत का उस जवान की बहादरी का क्रेडिट तो लेते हैं लेकिन वो बेटा उस किसान का वो जवान बेटा अग आपको मुभारखो हमारे देश को ऐसी देश बत्ति नेची देश्वक्त कहते हैं अपने जवानों के काम का क्रेडिट लेते हुए श्रब नहीं आती जिस जवान ने यह कहा कि मुझे दाल नहीं मिल रही है दाल के बदले पीने का पानी मिल रहा है उसको पागल करार दे दिया चल को नोगों ने और इसको नोकर इसे निकाल दिया इन लोगों उसका क्रेडिट लेते हैं और कहते हैं रहा मुझे जवानों पागल कहते हैं अगर वह समय जवान खाना खाने को मANGगे यह दाल तो ठीक से देदो यार ऐसी आपको मुझे रहा रहा हो हमको वह लिए दर आप आजनी के बिल इतने महेंगे कर दिये हैं कि वो खून के आशू रोने पे मजबूर है इसको यह अपना रास्ता कहते हैं इसको इनकी देश्वक्ति है आज हम इस बात की बात कर रहे हैं हमारा रास्ता यह है कि दिल्ली के हर आदमी को वो चाहे कितना भी गरीब हो उसके घर में कम से कम एक चराग तो रौशन हो सके बल्ब तो जल सके यह हमारी देश्वक्ति है एक आग्मी अपने घर में बल्ब जलाने के लिए दो दो हजार चार चार हजार रुपे का मासिक बिल चुका है यह आपका रास्ता है आपको मुआ रखो हमको ने चले हैं हम नहीं चलेंगा बात तो करो देश्वक्ति का मतलब क्या हुआ उसको तो बात करो आप नारे जोर से लगाते हो और भगल में छुरी लखते हो और अपने आपको देश्वक्त कहते हो हमारे लिए तो दिल्ली की तरक्की ही देश्वक्ति है हमारे लिए तो दिल्ली वाले की तरक्की ही देश् लोग करें कि ये देश भक्तों की पार्टी और इनके नेता देश भक्त अर्विन केजरिवाल जी के होते ही ये विजन संभवता वरना तो मुश्किल था मानी मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी के विजन में पढ़ना देश भक्ती है और पढ़ाना देश भक्ती है तिरंगे के नीचे खड़े हुए एक एक आदमी को मान सम्मान देना भी देश बखती है। हर भारतिये को भारत देश के हर नागरिक को जो तिरंगे के साय में खड़ा है उसको बराबर का मान सम्मान देना हमारे लिए देश बखती है। किसी को छोटा बड़ा समझना हमारे लिए देश बगती है, सब को बराबर समझना हमारे लिए देश बगती है, सब को अच्छा विजली पानी मिले, सब से सस्ता विजली पानी मिले, ये हमारे लिए देश बगती है, बुजर्गों को तीर थी आत्रा पे लेके जाएं, ये भी मुखामनत्र जी कहते हैं कि दिल्ली के युगाओं को रोजगार मिलें ये भी थेश वक्ती है कि हमारे कलाकारों को सम्मान मिले कि जिनको कुद्रत चांव मिला हो उनको और लो सव recur هي.